दो घंटे तक 141 लोगों की सांसे हवा में अटकी रहें लेकिन अंत भला तो सब भला आखरकार एर एंडिया के विमान कित रिची एरपोर्ट पर सुरक्षृत लैंडिंग हुई और दो घंटे तक हवा में रहने के बाद लोगों की सांस में सांस आई दरसल तमिल नाडू के तिरूचरापली से शार्जा जाने वाली एर एंडिया की फ्लाइट में टेक्निकल फॉल्ट हुआ था शाम को उडान भरते ही लेंडिंग गेर से जुडा हुआ हाइड्रोलिक सिस्टम फेल हुआ और इसके बाद तो उपर लोगों की और नीचे दुनि सवार थे जैसे ही फॉल्ट का पता चला एरपोर्ट पर इमर्जंसी खोशित कर दी गई पहले तो प्लेइन को हवा में चक्कर लगाकर उसका इंधन खतम किया गया और फिर हुई इमर्जनसी लेंडिंग जैसे ही इमर्जनसी का एलान हुआ ततकाल एरपोर्ट पर फायर ब्रिगेड और एम्वुलेंस का इंतजाम करवाया गया पाइलट की तरफ से एमर्जनसी संदेश मिलते ही आनन फानन में एरपोर्ट पर रेस्क्यू टीम को साजो सामान के साथ कहनात क रखा गया एर ट्राफिक कंट्रोल की तरफ से लेंडिंग का एलान हुआ और फिर इसकी सुरक्षत लेंडिंग वहीं पर हुई जहां से इसने उडान भरी थी एक खास बात यहां पर एक खास बात और है कि आखर विमान को धाई गंटे आसमान में घूमना क्यों पड़ा इस उसमें बैली यानि की पेट के बल लैंडिंग की नौबत ऐसे में इंधन भरा होने पर आग लग सकती है इसलिए विमान के इंधन को चक्कर काट काट कर कम किया गया ताकि आग ना लगे हाला कि इसकी नौबत नहीं आई ये तो सिर्फ एक घटना क्रम हुआ अब थोड़ा पीछे चलते हैं आपको बताते हैं कि जब इस तरह की घटनाएं कब-कब आखर सामती आई उन्नस माई को एर इंडिया फ्लाइट की एंजन में आग लगी थी बैंगलूरू से कोच्ची जा रही फ्लाइट आई-X-1132 के इंजन अचानक आग लगने की जानकारी इसमें मिली और फिर बैंगलूरू एरपोर्ट पर इमर्जनसी लेंडिंग करानी पड़ी सभी 187 पैसेंजर्स और 6 क्रू मेंबर्स को बाहर निकाला गया टेक ओफ के तुरंद बाद ही आग लगी थी रात को लेंडिंग के बाद पैसेंजर्स को बाहर निकाला गया और साथ ही आग वापस दिल्ली लोटना पड़ा बाद में जानकारी लगी कि फ्लाइट को सुरक्षित उतार लिया गया है एर कंडिशन यूरेट में आग लगनी आशंका के चलते हवाई जहाज को वापस उतारा गया इसमें 175 यातरी सभार थे इससे पहले 13 अप्रेल को चंडीगर में खराब होने के कारण वहाँ लैंड नहीं कर पाई इसके बाद इसे चंडीगर डाइवर्ट किया गया और जब वहाँ फ्लाइट को लैंड कराया गया तो समय फ्लाइट में केवल दो मिनट का इंधन बचा था थोड़ा और पीछे चलते हैं तीन फरवरी का जिकर करते हैं य विमान दुरघटनाओं का इतिहास बहुत लंबा रहा है जिसमें जिन्दगी बचने का निउन्तम गैरेंटी होती है अंदाजा लगाई है कि तरिची से उडान भरने के बाद धाई घंटे तक आसमान में अटके लोगों के दिमाग में आखिर क्या कुछ चल रहा होगा उन झाल झाल